दरसल कोरुना से लडाई में कुछ किरदार ऐसे हैं जो जान बूच कर इस महामारी को पहलाने का काम कर रहे हैं कोविट प्रोटोकॉल का उलंगन करते वे वाले ये लोग मुसीबत का सबब बने हुए हैं जबकि कुछ लोग ऐसे भी हैं जो इस आपदा को कमाई का अवसर बना चुके हैं जरूरी दवाईयों की काला बाजारी से लेकर कई अस्पताल मनमानी फीस वसूल रहे हैं ऐसे लोगों पर लगाम लगाने के लिए सरकार सखत कारवाई भी कर रहे हैं लेकिन सवाल ये कि संकट काल में सौधेवाजी क्यों है भारत कोरोना से जंग लड़ रहा है इस जंग को जीतने के लिए लोग एक दूसरे की मदद कर रहे है इंसानियत की मिसाल पेश कर रहे है एक एक सांस के लिए संघर्ष कर रहे मरीजों तक राहत पहुचाने की कोशिश की जा रही है अक्सीजन की किलत को दूर करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाय चा रहा है इस संकट काल में भी अच्छाई जिन्दा है लेकिन इस अच्छाई के बीच बुराई भी कुंडली मारे बैठी है मसलन आपदा में भ्रष्टा चार, नियमो का उलंगन, गैर जिम्मेदाराना रवया और दवाईयों की काला बाजारी जितनी शिद्दत से समाज सेवी संस्थाएं लोगों की मदद कर रही है जितनी गंभीरता से सरकारें कोरोना पर लगाम लगाने की कोशिश कर रही है शायद उतनी ही लापरवाई उतना ही भ्रष्टा चार कोरोना की इस जंग में मुश्किलें पैदा कर रहा है यखीन नहीं आता तो ये तस्वीरें देखिए दस्वीरें इन दौर के एक अस्पताल की हैं जो अखाडा बन गया कोरोना पीडित मरीज के तिमारदारों और अस्पताल प्रिश्रासन की बीच हाथा पाई की नौब बता गई अस्पताल की स्टाफ ने महिला की बुरी तरह से पिटाई कर दी आरोपे की अस्पताल में भरती रवी प्रकाश वर्मा की बेटियां क्रितिका और रुचिका अस्पताल की और से जादा बिल मांगे जाने का विरोध कर रही थी जबकि अस्पताल प्रिश्रासन अधिक राशी मांगे जाने के आरोपों से इंकार कर रहा था इसी बात पर दोनों पक्षों में मारपीट शुरू हो गई अस्पताल में भरती मरीज की बेटी रुचिका की माने तो उनकी बहन के कपड़े भी भार दिये गए जबकि काउंटर पर रखे एक लाख रुपए भी अस्पताल वालों ने रख लिए इनका ये भी आरोप है कि पुलिस ने आरोपियों को ठाने ले जाकर छोड़ दिया हमारा वो पैसे की इसमें बोल रहे हम एक लाख रुपए मैंशन नहीं करेंगे हमारी गाड़ी की चापी भी मैंशन नहीं करेंगे हॉस्पिटल स्टाफ की और यह भी बोले हमारा जो मोबाइल गाया वो भी हम नहीं देंगे लोगों को प्रैशर बना रहे हैं और लोगों ने वहां इनको सब को भेज दिया है और रहा स्टेक को भी नहीं किया हलागी पुलिस ने मामले में रुचिका वर्मा की और से अस्पताल स्टाफ के खिलाफ एफ आयार दर्च कर ली है लेकिन अगर अस्पताल प्रिशासन पर जादा बिल लिये जाने का आरोप सही पाया गया तो ये वाकई शर्मना घटना होगी कोरोना से जंग में कुछ दवाईयां बेहत कारगर साबित हो रही है रेमडे सिविर भी इनहीं में से एक है लियाजा रेमडे सिविर की बढ़ती मांग को देखते हुए काला बाजारी भी सक्री हो गये है रिवाडी में ऐसे ही काला बाजारियों पर शिकन जाकसा गया पुलिस के मुताबिक करीब 2,000 रुपए की कीमत वाला इंजेक्शन 23,000 रुपए में बेचा जा रहा था करोना काल में शादियां तो हो रही है मगर कोरोना गाइडलाइन का पालंग करते हुए अलग इन तस्वीरों में आपको किसी भी गाइडलाइन का पालन होता नजर नहीं आएगा ना सोशल डिस्टेंसिंग ना मास्क नजर आएगा तो आपको ये सुनकर हैरानी होगी कि ये शादी राजसान के 84 से भारतिये ट्राइबल पार्टी की विधायक राज कुमार रोत की है ध्यान से देखिए दुलहा बने विधायक महोदे नहीं मास्क नहीं पहना है तो शादी में भीड इतनी कि कुरोना ना आये तो जाए कहां विधायक जी किस तरह नियमों का पालन कर रहे थे ये वीडियो में साफ देखा जा सकता है जब उन्होंने खुद ही मास्क नहीं पहन रखा तो दूसरे क्यों पहने भला अलगे इस मामले की शिकायत के बाद कलेक्टर की निर्देश पर मौके पर पहुँचे SDM और पुलिस अधिकारियों ने विधायक जी को तो छोड़ दिया लेकिन उनके ससूर पर 25,000 रुपए का जुर्माना जरूर लगा दिया जाहतर सबी सब्सक्राइब की जहां पर उलंगा वहांपर कारवाई भी ते दोरेकिए इन वसमें फिच्टेम को उने बोल जाके ने मनसार जो ज़गाना बनता है वह साब गई की कोरोना के संक्रमन को रोकने के लिए बिहार में राज्य सरकार ने नाइट कर्फ्यू के साथ कई बंदिशियं लगा रखी है कई जगे इसका पालन भी हो रहा है मगर बिहार के कई जिलों में इन नियमों का खुल कर उलंगन भी किया जा रहा है कुछ ऐसा ही एक मामला नवादा से सामने आया जहां नाइट कर्फ्यू के दौरान बार बालाओं के ठुमके पर रात भर गाओं वाले नाचते और जूमते दिखे ये वीडियो नवादा में सोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रहा है तो बताया जा रहा है कि कारिक्रेम के दौरान बार बालाओं को बुला कर डांस प्रोग्राम कराया गया जिसमें सैक्डों की संख्या में लोग मौजूद थे कोरोना तेजी से फैल रहा है बड़ी संख्या में लोगों की मौत भी हो रही है लेकिन इस सब के बावजूद शादियों में कोरोना गाइडलाइन की जम कर धजियां उड़ाई जा रही है उत्तरप्रदेश के ललितपुर की ये तस्वीरें बानगी है कि किस तरह लोग जान बूच कर कोरोना को निमंतरन दे रहे हैं गौर से देखी एक ऐसे डीजे की धुन पर बड़ी संख्या में लोग डांस कर रहे हैं इसमें कई ऐसे भी हैं जिनके मुँपर मास्क नहीं हैं यही नहीं सोशल डिस्टेंसिंग का भी धियान नहीं रखा जा रहा है जबकि यूपी के ललितपुर जिले में अब भी कोरोना के 3000 से जादा एक्टिव केस मौजूद हैं प्रशासन ने शादियों के मद्यनजल जादा से जादा 50 लोगों को कारिक्रम में शामिल होने की अनुमती दी है इसके बाद भी लोग ऐसे पेश आ रहे हैं जैसे कोरोना इनका कुछ बिगाड़ ही नहीं सकता ये तस्वीरें उत्राखंट के पौड़ी जिले की हैं यहां सुमवार शाम 7 बजे के बाद से 3 मईत तक कर्व्यू का जैसे ही अलान हुआ लोगों में खलबली मच गए बादारों में सुबह से ही खरिदारी करने वालों की भीड जुटने लगी तो हालात इस गदर खराब हो गए कि जगे जगे जैम की स्तिती बन गए कोरोना के खत्रे के बावजूद लोग सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते भी नजर नहीं आए तो बेतहाशा भीड को काबू कर पाने में फुशासन भी असमर्थ दिखाए सवाल ये कि गब जनता ये समझेगी कि सरकारों के साथ साथ कोरोना को रोकने की जिम्मेदारी हम सब की भी है कोरोना गाइडलाइन का पालन करना हम सब के लिए जरूरी इस आपदा से बाहर निकलने के लिए मासक और सोशल डिस्टेंसिंग बेहस जरूरी और फिलाल वक्त एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद आपको दिखाएंगे कोरोना के खिलाफ Reliance Industries Limited और Reliance Foundation की ओर से मरीजों की जिंदगी बचाने के लिए युद्ध स्तर पर कैसे मिशन चल रहा है माराश्ण में 875 बेड़ वाला विशाल कोविड हॉस्पिटल और कई राज्यों में 700 मिट्रिक टन उक्सीजन सप्लाई की चेन साथ ही आपको दिखाएंगे कोरोना महामारी पर कैसे भारी पढ़ रहा है PM मोदी का कूट नितिक पंच सूपर पावर अमेरिका समेथ कई बड़े देशों ने कोरोना के खिलाफ भारत की मदद के लिए मोचा समहा लिया है कोरोना को हराने वाली दोनों बड़ी खबरें एक प्रेक के बार